हेलो नमस्ते, बहुत बहुत स्वागत है आपका निको family vlogs में। आज की वीडियो है एक कंट्रोवर्सी वीडियो। नहीं नहीं नहीं, मैं कोई कंट्रोवर्सी नहीं करने जा रही हूँ, मेरे साथ तो कोई कंट्रोवर्सी करता ही नहीं है। तो मतलब मैं एक कंट्रोवर्सी को क्लियर करने जा रही हूँ कि क्या हो रहा है। Lakhneet vlogs, Mr and Mrs Chaudhary vlogs plus Armaan Malik. आखिर कैसे अरमान मलिक इन दोनों की कंट्रोवर्सी में कूद गए और क्यों विवेक चौधरी ने इतने दिनों बाद अपनी लड़ाई वाला कंट्रोवर्सी यहाँ पर बताई है, यानी कि शेयर की है, और क्यों विवेक चौधरी ने कंट्रोवर्सी शेयर करने के बाद में अपनी वीडियो में से वो वाला पार्ट डिलीट कर दिया जिसमें उन्होंने lakhneet के बारे में बात की थी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। lakhneet, आप पता ही होगा कि lakhneet और Mr & Mrs Chaudhary जो हैं, यानी कि विवेक है, ये पहले काफ़ी अच्छे दोस्त थे और इनकी दोस्ती जो है वो वीडियोस के चक्कर में ही हुई थी। इसके बाद में इनकी कुछ मतलब family अंडरस्टैंडिंग थी, ये आपस में मिलते थे जाते थे, एक दूसरे के यहाँ पे रहते थे। लेकिन उसके बाद में कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से इनकी दोस्ती तो है टूट गई और टूटने के बाद में दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। अलग भी ऐसे हुए कि इन दोनों ने एक दूसरे की शक्ल तक भी देखना बंद कर दिया। इससे पहले ये एक दूसरे को भाई भाई बोलते थे और एक दूसरे की वाइफ को ये मतलब जो है बहनें बोलते थे। बट उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि इन दोनों की दोस्ती टूट गई। लेकिन उसके बाद भी दोनों की तरफ से कोई बयान नहीं आया। इनके जो सब्सक्राइबर थे वो पूछते रहे कि आपका ऐसा क्यों था कि भाई आपकी दोस्ती टूट गई, आप तो बहुत अच्छे दोस्त थे। लेकिन lakhneet की शादी से पहले ही काफ़ी टाइम पहले इनकी दोस्ती टूट गई थी, सगाई के टाइम इनकी दोस्ती थी। तो लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कि ऐसा क्या हुआ था कि दोस्ती टूट गई, तब कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन अचानक से जैसे ही lakhneet की शादी हुई और उनके व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छे आने लगे और उधर दूसरी तरफ Mr & Mrs Chaudhary यानी कि जो विवेक है उनके व्यूज़ डाउन जा रहे थे। उसके बाद में अचानक से ही विवेक ने एक कंट्रोवर्सी उठा दी। उन्होंने एक क्वेश्चन आंसर सेशन किया जिसके अंदर उन्होंने ये क्वेश्चन भी उठाया जो सवाल आपको बहुत टाइम से पूछ रहा, पूछा जा रहा था इनसे। अचानक से इन्होंने वो सवाल उठाया क्योंकि ये जानते थे कि इस वक्त जो मिस्टर एंड मतलब lakhneet vlogs है उनका चैनल हाइप पे है, तो उन्होंने कंट्रोवर्सी के तहत उनको घसीट लिया और वहाँ पर सारी डिटेलिंग दे दी कि भाई मैंने उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प की है, उसे यूट्यूब का कुछ नहीं पता था और उसके बाद में इन्होंने हमें यूज़ किया है हमारे सब्सक्राइबर के लिए, ये है वो है, और अचानक से इनकी दोस्ती जो है टूट गई। इस तरीके की बातें इन्होंने की। लेकिन बातें करने के बाद में इन्होंने खुद ही अपनी जो वीडियो है उसमें से वो क्लिप थोड़ी देर टाइम बाद में हटा दी। जब lakhneet ने एक स्टोरी शेयर की थी यूट्यूब पर, जहाँ पर उन्होंने शेयर किया था कि मतलब मैं कभी तुम्हारे माँ बाप को अपने माँ बाप बोलता था और मेरी माँ को तुमने माँ बोला है, ऐसा ही कुछ था। मैं स्क्रीनशॉट लगा दूँगी, शायद मैंने लेके रखा हुआ था। तो उसके बाद में इन्होंने जो है इतना ही नहीं रुके, ये चीज़ें पहुंच गई इंस्टाग्राम पर और ये कंट्रोवर्सी इंस्टाग्राम की कंट्रोवर्सी बन गई। इसके बाद में इस बीच में कूदे अरमान मलिक। अब अरमान मलिक इसमें क्यों कूदे, दो चक्कर है। पहला तो जिस वक्त Lakhneet की खुशी और वगैरह से तब इनसे झगड़ा हुआ था। उसके आसपास ही lakhneet vlogs ने Armaan Malik के साथ एक कोलैबोरेशन वीडियो की थी। कोलैबोरेशन वीडियो के तहत इन्होंने कुछ वीडियो शूट की थी, जिसके बाद में इनके जो lakhneet vlogs के जो सब्सक्राइबर थे उन्होंने इनको काफ़ी ज़्यादा मना भी किया कि आप Armaan Malik के साथ वीडियोस ना बनाओ, ये अच्छी family नहीं है, क्योंकि इनकी दो शादी की वजह से ये कंट्रोवर्सी में काफ़ी ज़्यादा आए हुए हैं और बहुत से लोग हैं इनको नापसंद करते हैं। तो इसी वजह से इन्होंने जो है इनके जो सब्सक्राइबर थे lakhneet के, उन्होंने मना किया कि भाई आप इनको मत इनको सपोर्ट करो ये सब चीज़ें। तो उसके बाद में उनकी वीडियोस भी नहीं आई, बट शायद इनकी पर्सनली कुछ बात होती होगी, लेकिन lakhneet ने इनको भी, Armaan Malik को भी अपनी शादी में नहीं बुलाया था। बट यहाँ पर Armaan Malik ने lakhneet का सपोर्ट करते हुए ट्रोल कर दिया किसको, विवेक चौधरी को। अब विवेक जी को ये बात बहुत ज़्यादा बुरी लगी। पहले तो ये चलती हुई कंट्रोवर्सी में Armaan Malik घुस गए, दूसरा उन्होंने जो है उनको टारगेट कर दिया। इसके बाद में जो Mr and Mrs Chaudhary है, इनके जो हस्बैंड हैं, हस्बैंड जी हैं, यानी कि विवेक, विवेक ने Armaan Malik को भी बहुत कुछ बोला। तो उस चीज़ के लिए चलिए क्लियर हो गई सारी बातें। अभी कंट्रोवर्सी जारी है और कमेंट पे कमेंट हो रहे हैं। तो पहली तो बात ये होती है कि अगर आप सही थे तो आपने उस वक्त ही क्यों नहीं विवेक आवाज़ उठाई जब आपके साथ में कुछ गलत हुआ था lakhneet की तरफ से? आपने ये आवाज़ तब क्यों उठाई जब उनका चैनल ग्रो कर गया, जस्ट कंट्रोवर्सी क्रिएट करने के लिए या व्यूज़ के लिए? तो चलिए इस टॉपिक पर तो बने रहेंगे क्योंकि टॉपिक बहुत ज़्यादा लंबा है और कंट्रोवर्सी भी हुए जा रही है। तो यही था अभी की वीडियो में, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट बॉक्स में बताना आप किसके साथ हो इस सब कंट्रोवर्सी में और आपको कौन सही लग रहा है और कौन गलत लग रहा है। अच्छा, मुझे क्या लगता है कि कुछ कुछ बातें सबकी गलत है, बट lakhneet इस पर कोई रिएक्शन नहीं कर रहे, एक छोटा रिएक्शन करके उन्होंने छोड़ दिया, वो एक अच्छी बात मुझे लगी। तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.